हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point पर और मैं एस एन शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे b.a 1st semester के english literature के बारे में। जी हाँ, english literature के सॉल्व model Paper के बारे में चर्चा करेंगे और इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को इंक्लूड किया गया है जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। MCQ टाइप के क्वेश्चन यानी जिन्हें आप बहुविकल्पीय या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कहते हैं, उनको इसमें समाहित किया गया है कि कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, इस वीडियो में चर्चा की जाएगी। दोस्तों, आप लोग नाम और आवाज़ सुनकर चौंक गए होंगे, थोड़ा सरप्राइज हो गए होंगे कि आखिर शिवम सर की आवाज़ को क्या हुआ, उनकी आवाज़ कैसे बदल गई और उनका नाम कैसे बदल गया। तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि मैं शिवम सर नहीं, मेरा नाम एस एन शुक्ला है और मैं इंग्लिश टीचर हूँ। जी हाँ, मैं इंग्लिश टीचर हूँ और आप लोगों की सुविधा के लिए इंग्लिश पढ़ाने की जिम्मेदारी जो है वो मुझे मिली हुई है। तो इस चैनल पर ShuklaStudyPoint पर जो भी इंग्लिश के कंटेंट उपलब्ध हैं उनको आप लोग पढ़ते ही हैं और उसके बाद बहुत सारे कंटेंट हैं जो आपको एक आपकी सुविधा के लिए एक दूसरा चैनल जो है बनाया गया है, उस पर सारे कंटेंट जो अंग्रेजी के हैं वो आपको उपलब्ध मिलेंगे। डिटेल स्टडी आप उस चैनल पर जाकर कर सकते हैं। जी हाँ, उस चैनल का नाम English K Guru, जी हाँ, English K Guru उस चैनल का नाम है और आप उस चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन उस चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड किए जाएंगे उसको आप प्राप्त कर सकते हैं। और कई वीडियो आपके कोर्स से रिलेटेड जो भी, चाहे वो टेंथ से लेकर और एमए तक की सारी अंग्रेजी की जो भी जानकारी है या जो भी कोर्स हैं या ग्रामर से रिलेटेड जो भी वीडियोज होंगे वो सारी चीज़ें उपलब्ध कराई जाएंगी। तो b.a 1st semester वालों के लिए, b.a सेकेंड ईयर और b.a थर्ड ईयर सारे स्टूडेंट्स के लिए वहाँ पर वीडियो उपलब्ध कराई जा रही है कंटिन्यूली। तो आप लोग उस चैनल को Subscribe कर लीजिए और चैनल का नाम दोस्तों याद रखिए, English K Guru चैनल का नाम है और उसको ओपन करके आप Subscribe कर सकते हैं। और अगर नाम से आप नहीं सर्च कर पा रहे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया जा रहा है, वीडियो के लिंक से आप सीधे चैनल को ओपन कर सकते हैं और ओपन करके चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी आपके कोर्स से रिलेटेड वीडियोज़ हैं, चाहे model Paper हो या सॉल्व model Paper हो या आपके कोर्स से एक एक चैप्टर वाइज सारे वीडियोज़, लगभग कई वीडियोज़ उपलब्ध करा दिए गए हैं उस चैनल पर। तो आप लोग चैनल को Subscribe करके और वहां पर आसानी से डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समाहित किया गया है, इंक्लूड किया गया है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है यहाँ पर है, in which year Bhabini Bhattacharya born. जी हाँ, भाविनी भट्टाचार्य का जन्म जो है किस साल हुआ था, तो इसके बारे में यहाँ पर बताना है। तो आप देखिए कि इनका जन्म जो है किस ईयर में हुआ था, भाविनी भट्टाचार्य का जो जन्म हुआ था वो किस साल हुआ था, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, 1902, 1904, 1906, 1908। तो करेक्ट ऑप्शन दोस्तों आपको यहाँ पर बताना होगा, उसी को आपको अपनी कॉपी में लिखना होगा। तो जल्दी से आप देखिए दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या है। आंसर नंबर इसका ऑप्शन नंबर सी जो है ये आपका करेक्ट आंसर इसमें रहेगा, यानी इसको आप 1906 ईस्वी जो है ये आपका जो है करेक्ट आंसर है। आइए दोस्तों आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In which university Bhabini was educated, यानी भाविनी जो थे वो किस यूनिवर्सिटी में एजुकेटेड यानी शिक्षा प्राप्त की थी उन्होंने। तो चार ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, पटना, दिल्ली, कलकत्ता और केरला। अब इसमें देखना है दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है, उसी पर आपको टिक करना है। तो इसमें आंसर नंबर ए सही है दोस्तों, यानी पटना। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए इसमें सही है। पटना यूनिवर्सिटी में उन्होंने क्या किया था, अध्ययन किया था। और उसके बाद देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है। अगला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर क्या है उसके बारे में आप देख लीजिए। How many novels did Bhattacharya write in all. जी हाँ, भट्टाचार्य ने कुल मिलाकर कितने नॉवेल लिखे हैं, कितने उपन्यास लिखे थे। तो आंसर में चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए में है वन, बी में टू, सी में फोर और डी में फाइव। तो आप बताइए फटाफट इसको देख लीजिए कौन सा आंसर करेक्ट है। तो इसमें आंसर डी करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है दोस्तों, यानी कुल मिलाकर उन्होंने कितने नॉवेल लिखे थे, फाइव नॉवेल लिखे थे, यानी पांच उपन्यास लिखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Most of the novels of R K Narayan are set in, यानी ज़्यादातर जो आर के नारायण के नॉवेल्स हैं वो कहाँ पर सेट किए गए हैं। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, मद्रास, मालगुडी, त्रिवेंद्रम और मनोमाजरा। जी हाँ, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, मालगुडी, यानी आप उनके रचनाओं के बारे में आप पढ़े होंगे तो मालगुडी डेज करके उनकी रचनाएं हैं। जी हाँ, मालगुडी डेज और भी मालगुडी से रिलेटेड उनके नॉवेल्स और रचनाएं हैं, तो मालगुडी में सेट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आर के नारायण is an, R के नारायण साहब क्या थे? तो चार ऑप्शन इसमें दिया गया है, English novelist, Anglo Indian novelist या इंडो एंग्लियन एंग्लिकन नॉवलिस्ट या अमेरिकन नॉवलिस्ट। तो विकल्प नंबर तीसरा अर्थात ऑप्शन नंबर सी जो है ये यहाँ पर सही है, Indo Anglian novelist. Next question देखते हैं दोस्तों, Who was the first recipient of Sahitya Akademi Award for the best writing in English? जी हाँ, अंग्रेजी लेखन में, राइटिंग इन इंग्लिश यानी अंग्रेजी लेखन में किसको सबसे पहले साहित्य अकादमी अवार्ड से नवाजा गया था, यानी सबसे पहले साहित्य अकादमी अवार्ड जो है वो किसने प्राप्त किया था, यानी रिसिपेंट जो है यानी प्राप्त करने वाला, यानी सबसे पहले किसको मिला था, इसके बारे में बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, आर के नारायण, मुल्क राज आनंद, राजा राव या खुशवंत सिंह। तो आंसर नंबर इसमें कौन सा सही है दोस्तों? चारों में से किसको सबसे पहले दिया गया था? तो आर के नारायण साहब को। जी हाँ, इसको याद रखिए, आर के नारायण साहब को सबसे पहले क्या दिया गया था? Sahitya Akademi award. Next question देखते हैं दोस्तों, Which of R K Narayan novels became the most popular, यानी सबसे ज़्यादा पॉपुलर आर के नारायण का कौन सा नॉवेल हुआ, कौन सा उपन्यास हुआ? तो आंसर चार दिया, चार ऑप्शन दिया गया, the guide, the bar, the bachelor of arts, the vendor of sweet, the financial expert. जी हाँ, तो सबसे पहला ऑप्शन, जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए जो है द गाइड जो है, ये बहुत ही फेमस नॉवेल है आर के नारायण साहब का, ये यहाँ पर बहुत ही प्रसिद्ध हुआ था। सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो है, सबसे ज़्यादा फेमस जो है वो कौन सा नॉवल हुआ था? The guide. जी हाँ, इसके बारे में आप जानते होंगे कि द गाइड नॉवेल पर फिल्में भी बनाई जा चुकी हैं। The guide नाम से ये फिल्म यहाँ पर हिंदी सिनेमा में रिलीज की जा चुकी है, बहुत पुरानी फिल्म है, अगर आप लोग देखे होंगे तो जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि Rabindranath Tagore got Nobel prize in, यानी नवीन रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज कब मिला था? चार ऑप्शन है, 1912, 1912, 1913, 1913, 1917, 1917, 1923 यानी 1923। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है दोस्तों, यानी 1913 में उनको क्या किया गया था? नोबेल प्राइज मिला था। जी हाँ, नोबेल प्राइज बहुत ही बड़ा पुरस्कार होता है, इंटरनेशनल पुरस्कार है, कई क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिया जाता है, साहित्य के क्षेत्र में, पत्रकारिता, पत्रकारिता के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र में, तो इन सारे क्षेत्रों में, शांति के क्षेत्र में ये सब दिया जाता है। तो सबसे पहले जो है वो रविन्द्रनाथ टैगोर साहब को ही ये नोबेल पुरस्कार भारत में या एशिया में कह लीजिए आप, तो सबसे पहले इन्हीं को मिला था और ये 1913 में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, Mulk Raj Anand autobiographical novel is, यानी मुल्क राज आनंद साहब का आत्मकथात्मक उपन्यास क्या है? सेवन समर्स, या अगला ऑप्शन है the untouchable, the coolie, none of these, यानी इन चारों में से कौन सा सही है? सेवन समर्स सही है या द अनटचेबल या द कूली या नन ऑफ these, यानी इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए दोस्तों यहाँ पर सही है, सेवन समर्स। जी हाँ, सेवन समर्स ये जो है इनको, ये इनका आत्मकथात्मक नॉवेल है या उपन्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, what was Sarojini Naidu's original name? जी हाँ, सरोजनी नायडू जी का ओरिजिनल नेम क्या था, यानी वास्तविक नाम जो है उनका क्या था? चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, देख लीजिए, पद्मिनी गंगोपाध्याय, सरोजनी चट्टोपाध्याय, अपर्णा मुख्योपाध्याय या सरोजनी बंदोपाध्याय। तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों यहाँ पर करेक्ट है, सरोजनी चट्टोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, when was Sarojini Naidu born, यानी सरोजनी नायडू जी का जन्म कब हुआ था? थर्टीन फरवरी एटीन सेवेंटी नाइन, यानी तेरह फरवरी अठारह सौ उन्यासी ईस्वी को, या ट्वेंटी टू मई एटीन सेवेंटी टू यानी बाईस मई अठारह सौ बहत्तर को, या एटीन अगस्त एटीन सिक्सटी नाइन या फोर्टीन दिसंबर एटीन सिक्सटी फाइव। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, इसको आपको बताना है। तो इसमें दिया गया है यानी आपका ये ए वाला सही है दोस्तों, यानी पहला ऑप्शन जो आपका है यही सही है। तेरह फरवरी अठारह सौ उन्यासी ईस्वी को सरोजनी नायडू जी का जन्म हुआ था। आगे देखते हैं दोस्तों अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जी हाँ, दिया गया है बायो मीन्स। जी हाँ, बायो का मतलब क्या होता है ये आपको बताना है कि बायो मीन्स क्या होता है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, लाइफ, रीड, सेल्फ, राइट। जी हाँ, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो बायो का मतलब दोस्तों बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है बायो। बायो के बारे में आपने सुना होगा, बायोलॉजी, जीव विज्ञान ऐसे करके होता है। तो बायो का मतलब क्या है? लाइफ अर्थात जीवन से इसका मतलब है। बायो का मतलब क्या है? लाइफ अर्थात जीवन। पहला ऑप्शन सही है। दूसरा देखते हैं दोस्तों, इसमें आगे कौन सा प्रश्न है। Personal narrative is a type of. जी हाँ, जो व्यक्तिगत वर्णन होता है वो क्या होता है, किस प्रकार का होता है, किसमें पाया जाता है। तो चार दिया गया ऑप्शन दिया गया है, ऑटोबायोग्राफी, बायोग्राफी। जी हाँ, ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा, बायोग्राफी यानी जीवनी, या बोथ दोनों में, अथवा नीदर किसी में नहीं। तो कौन सा ऑप्शन दोस्तों इसमें सही है?
ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा में पर्सनल नरेटिव यानी स्वयं का वर्णन। जी हाँ, व्यक्तिगत वर्णन या स्वयं का वर्णन किसमें होता है? ऑटोबायोग्राफी में, आत्मकथा में। जी हाँ, स्वयं के जीवनी, जीवन के बारे में लिखना ही ऑटोबायोग्राफी होता है यानी आत्मकथा। और दूसरों की जीवनी अगर लिखी जाती है तो उसको बायोग्राफी यानी जीवनी कहा जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। The author is the subject. जी हाँ, वही बात फिर से दोहराई गई है। आथर जो है वो सब्जेक्ट होता है, विषय उद्देश्य करता होता है, किसमें होता है? ऑटोबायोग्राफी में, बायोग्राफी में या बोथ दोनों में, नीदर ऑफ these, इनमें से किसी में नहीं। तो ऑटोबायोग्राफी में आप जानते हैं दोस्तों क्या होता है कि सब्जेक्ट जो होता है वही करता होता है, वही उद्देश्य होता है। तो इसका पहला ऑप्शन जो है यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। Short stay essay that detail with a single subject or event. जो शॉर्ट एसे यानी लघु निबंध जो होता है जिसमें व्याख्या की जाती है, जिसमें डिटेल वर्णन किया जाता है किस चीज़ का, सिंगल सब्जेक्ट आर इवेंट यानी एक ही विषय अथवा घटना का, वो क्या होता है? ऑटोबायोग्राफी, आत्मकथा, बायोग्राफी, जीवनी, मेमोरी यानी संस्मरण अथवा पर्सनल नरेटिव, ये व्यक्तिगत वर्णन। जी हाँ, तो व्यक्तिगत जो वर्णन वाले वर्णनात्मक हैं ये, इसमें चारों में से कौन सा सही है आपका? तो देखते हैं दोस्तों कौन सा सही है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही है, short essay that detail with a single subject or event, यानी जो शॉर्ट एसे केवल एक ही सब्जेक्ट अथवा घटना, घटना का वर्णन करते हैं उसमें क्या होता है, उसको क्या कहते हैं? Personal narrative. जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है, पर्सनल नरेटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या दिया गया है। A short story must have a, आ, यानी शॉर्ट स्टोरी में क्या होना चाहिए? टाइटल, शीर्षक, बैकग्राउंड होना चाहिए, थीम होना चाहिए, ऑल ऑफ these, ये सारे होने चाहिए। कौन सा सबसे इम्पोर्टेंट है जो शॉर्ट स्टोरी में होना चाहिए? तो सबसे इम्पोर्टेंट दोस्तों क्या है कि शॉर्ट स्टोरी में टाइटल अर्थात शीर्षक का होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। शीर्षक का होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि before reading, before reading short story it is must to read first, यानी शॉर्ट स्टोरी पढ़ने से पहले क्या पढ़ना चाहिए, क्या ज़रूरी है पढ़ना? तो हिस्ट्री पढ़ना चाहिए, समरी, हिस्ट्री, इतिहास, समरी, सारांश, टाइटल, शीर्षक। तो मेन चीज़ क्या है, सबसे पहले क्या पढ़ना चाहिए आपको? टाइटल पढ़ना चाहिए। जी हाँ, शीर्षक पढ़ना चाहिए। ये ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही है कि सबसे पहले क्या पढ़ना चाहिए आपको, टाइटल पढ़ना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the most important part of the stories, यानी स्टोरी का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या होता है, कहानी का सबसे मुख्य भाग क्या होता है, थीम होता है, लैंग्वेज होता है, या दोनों होता है, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं होता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट दोस्तों स्टोरी का क्या होता है, लैंग्वेज होता है। जी हाँ, भाषा होती है, लैंग्वेज होती है सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, short story is famous by its. Short story अपने किस किस भाग के लिए, किस चीज़ के लिए फेमस है? टाइटल के लिए, कैरेक्टर यानी चरित्र के लिए, लैंग्वेज के लिए यानी भाषा के लिए, ऑल ऑफ these इन सब के लिए, टाइटल यानी शीर्षक के लिए। तो इसमें यानी टाइटल, शीर्षक, कैरेक्टर, चरित्र, लैंग्वेज यानी भाषा, ऑल ऑफ these यानी चारों इसमें सही है दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है, यानी all of these. Next question important देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है। देखिए यहाँ दिया गया है there are types of points of view. जी हाँ, there are three types of, जी हाँ लिखा हुआ है there are three types of point of view, यानी पॉइंट ऑफ व्यू के तीन प्रकार कौन कौन से हैं। तो आंसर में देखिए दोस्तों कि थ्री टाइप्स जो हैं कौन कौन से हैं। पहले में दिया गया है फर्स्ट सेकंड या सेकंड लिमिटेड या first first limited and second या फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। जी हाँ, यही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर आपका करेक्ट है, यानी फर्स्ट सेकंड और थर्ड ये होना चाहिए। एनेक्डोट्स कैन बी, यानी एनेक्डोट जो है उपाख्यान जो है वो हो सकता है, क्या हो सकता है? फिलोसफिकल, दार्शनिक, रेमिनिसेंट अथवा ह्यूमर्स अथवा all of the, all of the above, यानी ये सारे हो सकते हैं। तो क्या हो सकता है दोस्तों इसमें? ऑल ऑफ द अबव यानी चार तीनों हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, anecdotes are very valuable and easy to use because of their, यानी एनेक्डोट जो है वो बहुत ही वैल्यूएबल है, महत्वपूर्ण है या कीमती है, एंड इजी टू यूज और प्रयोग करने में बहुत ही आसान है, बिकॉज माने क्योंकि, ऑफ दियर अपने किस चीज़ के कारण, लिमिट्स, डिवर्सिटी, सेटिंग या नन ऑफ दीज. तो दोस्तों डिवर्सिटी के कारण यानी ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर वो यहाँ पर सही है। डिवर्सिटी यानी विभिन्नता के कारण एनेक्डोट्स जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और प्रयोग करने में बहुत ही सरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आ करके डॉट डॉट दिया गया है, is an aphorism that is considered trite, stale, overly general or meaningless. जी हाँ, यहाँ पर एक ऑप्शन भरना है, ट्रूइज्म सत्यवाद जिसे आप कह सकते हैं, पैराडॉक्स, प्रोवर्ब यानी यहाँ विरोधाभास इससे मतलब है, यानी प्रोवर्ब कहावतें हैं और एडेज का मतलब भी कहावतें या मुहावरे ही होता है। तो चारों में से कौन सा सही है? तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है आपका, यानी क्या होना चाहिए? ट्रूइज्म। जी हाँ, ट्रूइज्म या सत्यवाद आप इसे कह सकते हैं, या आप इसको हाँ तो यहाँ इसको आपको, आप इसको जब यहाँ रखेंगे तो क्या हो जाएगा, a truism is an aphorism, यानी ट्रूइज्म क्या है, एक कहावत है, एक कामोद्दीपक भी आप कह सकते हैं, जिस दैट इज कंसीडर्ड, जो विचार है या जिसे कहा जा सकता है, ट्राइट स्टेल, जी हाँ, जिसे तुच्छ या थका हुआ कह सकते हैं, अस्त व्यस्त कह सकते हैं, ओवरली जर्नल यानी अत्यधिक सामान, आर मीनिंगलेस या अर्थहीन माना जाता है। यानी ऐसे ही आप कह सकते हैं कि एक सत्यवाद एक कामोद्दीपक है जिसे तुच्छ, बासी या थका हुआ या अत्यधिक सामान्य अथवा अर्थहीन माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When a character speak in aphorism, जब कोई कैरेक्टर या चरित्र जो है, पात्र जो है, अफोरिज्म यानी कहावतों की बातें करता है या सूक्त की बातें करता है, ही आर सी यानी वो, यानी चाहे जन हो लड़की हो या लड़का हो, often comes across as courageous, जी हाँ, एल्डरली, वाइस या कंपन्स कंपैशनेट, जी हाँ, इस चारों में देखते हैं कि कौन सा यहाँ पर सही है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है, यानी उसको बहुत ही बुद्धिमान माना जाता है, यानी बुद्धिमत्ता का परिचय देता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, one of the primary tools of aphorism is, यानी अफोरिज्म यानी कहावत जो है या सूक्ति जो है उसका जो सबसे प्राथमिक अंग है या प्राथमिक उपकरण है वो क्या है, प्राइमरी टूल्स क्या है उसका, मेटाफर, ट्रूइज्म, आयरॉनी या एडस। जी हाँ, तो सबसे इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, मेटाफर, यानी मेटाफर का मतलब आप जानते हैं रूपक अलंकार होता है, ये फिगर ऑफ स्पीच है दोस्तों। मेटाफर, ये आयरॉनी, ये सब क्या है, फिगर ऑफ स्पीच है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, the literal definition of antithesis, antithesis is, यानी एंटीथेसिस का मतलब विरोधाभास अलंकार होता है, तो इसकी जो लिटरल डेफिनेशन है अर्थात साहित्यिक परिभाषा है वो क्या है, बैकवर्ड्स यानी पीछे की ओर, अगेंस्ट विरुद्ध, पैरेलल समांतर, अपोजिट यानी विरुद्ध या सामने या विपरीत आप कह सकते हैं इसको। तो इन चारों में कौन सा सही है, तो इस चारों में दोस्तों इसका आंसर जो है अपोजिट यानी विपरीत, ये आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट देखते हैं दोस्तों, Instead of trying to include antithesis in your writing, it is best to practice. जी हाँ, इंस्टीड यानी के, इंस्टीड ऑफ यानी के बजाय, ट्राइंग टू इंक्लूड एंटीथेसिस यानी विरोधाभास को जोड़ने के बजाय, जोड़ने की कोशिश करने के बजाय, इन योर राइटिंग अपने लेखन में क्या करना, it is best to practice यानी इस चीज़ का प्रैक्टिस करना या अभ्यास करना ज़्यादा बेटर है। वो क्या है, Avoiding this very risky literary technique, यानी चारों में से कौन सा सही है, यानी इस जो बहुत ही रिस्की साहित्यिक शैली है या इसको क्या करना चाहिए, अवॉइड कर दिया जाना ये सही रहेगा, या crafting a clear thesis statement, या यूजिंग पैरेलल स्ट्रक्चर, या carefully analysing antithesis in other authors work, यानी बड़े ही सावधानी से दूसरे आथर्स के वर्क को वर्क में देखना चाहिए, एनालाइज करना, समीक्षा करनी चाहिए कि क्या विरोधाभास प्रयोग किया गया है। तो ऑप्शन नंबर इसमें दोस्तों कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है कि यूजिंग पैरेलल स्ट्रक्चर। जी हाँ, क्या करना चाहिए, पैरेलल समांतर स्ट्रक्चर का प्रयोग करना, यही बेटर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्हाट इज इमेजनरी, यानी इमेजरी लिखा हुआ है, व्हाट इज इमेजरी यानी कल्पना क्या चीज़ है। इमेज, इमेजरी एक अलंकार भी है, फिगर ऑफ स्पीच है, तो उसी के बारे में पूछा जा रहा है कि इमेजरी क्या चीज़ है। तो इंटरेस्टिंग डायलॉग है, यानी बहुत ही रुचकर वाद विवाद या डायलॉग, या विविड सेंसरी डिस्क्रिप्शन जो आप कह सकते हैं जीवन संवेदी विवरण है, अथवा कैरेक्टर डेवलपमेंट यानी चरित्र का विकास, अथवा बोथ ए एंड सी यानी दो ए और सी दोनों। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है, विविड सेंसरी डिस्क्रिप्शन यानी जीवंत संवेदी विवरण। जी हाँ, इमेजरी क्या है, विविड सेंसरी डिस्क्रिप्शन यानी जीवंत संवेदी विवरण, इसी को इमेजरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a type of imagery, यानी इमेजरी का नीचे जो दिए गए हैं ऑप्शन वो इमेजरी, इमेजरी मतलब इमेजरी के कौन से प्रकार नहीं है, अर्थात कल्पना के कौन प्रकार नहीं है। तो विजुअल इमेजरी दिया गया है यानी दृश्यात्मक कल्पना आप कह सकते हैं, ऑडिटरी इमेजरी यानी श्रवणात्मक आप कल्पना इसे कह सकते हैं, एक्स्ट्रा सेंसरी इमेजरी यानी अतिसंवेदी कल्पना, अथवा टेक्टाइल इमेजरी यानी स्पर्शनीय इमेजरी यानी कल्पना आप कह सकते हैं। तो इसमें से तीन जो हैं वो आपके उसके प्रकार हैं, यानी विजुअल, ऑडिटरी या टेक्टाइल, ये तीनों आपके क्या हैं उसके प्रकार। तो पूछ रहा है कि कौन सा नहीं है, कौन सा नहीं है, तो यही आप कर देंगे ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है, एक्स्ट्रा सेंसरी इमेजरी अर्थात अतिरिक्त संवेदी या संवेदी आप कह सकते हैं, इमेजरी जो है ये उसका टाइप नहीं है, प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when can imagery by use, यानी कब इमेजरी का प्रयोग होना चाहिए, तो करना चाहिए या कर सकते हैं, इन अ पोयम कविता में, नॉवेल में, उपन्यास में, इन आ साइंटिफिक पेपर यानी जो वैज्ञानिक पत्र है उसमें, या बोथ ए एंड B. तो इसमें दोस्तों कौन सा सही है? दूसरा है, यानी आप नॉवेल में और पोयम में, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर जो आपका है वो सही है, यानी इन अ पोयम में भी आप और नॉवेल में भी, यानी इन दोनों में भी आप इमेजरी का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट देखते हैं दोस्तों कि क्या है। What was Behrman's masterpiece, यानी बेहरमन की मास्टरपीस यानी उत्कृष्ट रचना क्या चीज़ है? ये painting a picture of Sue, यानी शिव की एक पिक्चर बनाना, पेंट करना, उसको रंगना, चित्र बनाना, या painting a picture of Johnsy की पिक्चर बनाना है, painting a picture of a leaf, एक पत्ती का पिक्चर बनाना है, ऑल ऑफ the above, यानी सारे। तो ये चैप्टर अगर पढ़े होंगे दोस्तों तो आप जानेंगे कि बेहरमन ने क्या किया था, painting a picture of leaf. जी हाँ, जो इसमें इसका ऑप्शन जो सही है वो क्या है कि बेहरमन ने क्या किया था, उनकी उत्कृष्ट कृति क्या थी, ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है, यानी पत्ती का चित्र बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, what did Behrman die of, Behrman की मृत्यु कैसे हो गई थी? फीवर से, बुखार से, हार्ट अटैक से, कालरा से अथवा न्यूमोनिया से। जी हाँ, चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। बेहरमन की मृत्यु कैसे हुई थी? बुखार से, हार्ट अटैक, हृदयाघात से, कालरा से अथवा न्यूमोनिया से। तो इसमें चौथा ऑप्शन सही है दोस्तों, न्यूमोनिया के कारण, यानी चित्र बनाते वक्त वो भीग गया था, इस कारण उसकी, उसको न्यूमोनिया पकड़ लिया था और इसी कारण उसकी मृत्यु हो गई थी। तो चौथा ऑप्शन दोस्तों इसमें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who has looked after Johnsy so well, यानी जॉन्सी की देखभाल किसने बहुत ही अच्छी तरीके से की? स्यू बेहरमन, जॉन्सी मदर या जॉन्सी फादर। तो कौन सा ऑप्शन दोस्तों इसमें सही है? देखिए ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों। जी हाँ, ए सही है। शिव ने क्या किया था? जॉन्सी की देखभाल बहुत अच्छी तरीके से की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who painted the leaf on the wall, यानी वॉल पर कौन, किसने चित्र बनाया? अभी ऊपर आपने पढ़ा है, तो इसमें कौन सा सही है? यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, यानी बेहरमन ने ही क्या किया था, वॉल पर यानी दीवार पर चित्र बनाया था, पिक्चर बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, why was the making, why was she making a painting, वो एक पेंटिंग क्यों बना रही थी? To present it to Johnsy को देने के लिए, to present it to Behrman, Behrman को देने के लिए, अथवा टू अर्न सम मनी, कुछ पैसे कमाने के लिए, put it in her room, यानी अपने रूम में, कमरे में रखने के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है दोस्तों, कुछ पैसे कमाने के लिए वो पेंटिंग बना रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what will happen when the last leaf will fall, क्या होगा जब अंतिम पत्ती गिर जाएगी? सी will die, सी यानी जॉन्सी की बात हो रही है, जॉन्सी मर जाएगी अथवा जॉन्स will die, Johns मर जाएगा अथवा बेहरमन will die, बेहरमन मर जाएगा, ऑल ऑफ the above. तो इसमें कौन सा सही है दोस्तों?
Answer number B यहाँ पर सही है। जी हाँ, सी जो यहाँ चित यहाँ पर देखिए, यहाँ जॉन्स नहीं, यहाँ जॉन्सी होना चाहिए। जी हाँ, जॉन्सी will die अर्थात जॉन्सी मर जाएगी अगर अंतिम पत्ती गिर जाएगी। वही अपने कमरे से यानी बाहर जो लता थी, आईवी वेंथ थी, उसी को आईवी क्रीपर जो थी उसी को वो देख रही थी, उसकी पत्तियाँ गिन रही थी और ऐसा वो सोच रही थी मन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। Why was Johnsy looking at out of the window, यानी विंडो के बाहर जॉन्सी क्या, व्हाट वाज लिखा हुआ है। जी हाँ, what was Johnsy looking at out of the window, यानी विंडो के बाहर जॉन्सी क्या देख रही थी। तो एन आई वी क्रीपर यानी एक लता, मैंगो ट्री यानी मैंगो का पेड़ अर्थात आम का पेड़, रोज प्लांट गुलाब का पौधा या बनाना ट्री यानी केले का पौधा, केले का पेड़ देख रही थी। तो आंसर नंबर ए सही है दोस्तों, एन आई बी क्रीपर यानी एक आई बी लता देख रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Johnsy, Johnsy was suffering from, यानी जॉन्सी को क्या हो गया था। जी हाँ, न्यूमोनिया हो गया था, मलेरिया हो गया था, हेडेक या स्टोमक पेन हो गया था। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए सही है, न्यूमोनिया उसको भी हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, mention the character of the story. जी हाँ, स्टोरी के चरित्र का वर्णन, कौन कौन से पात्र थे स्टोरी में, इसको आपको बताना है कि इसमें, इस स्टोरी में, इस कहानी में कौन कौन से पा-, पात्र थे। The last leaf ये कहानी चल रही है, उसी की बात हो रही है। Behrman, Sue Johnsy, all of the above, यानी तो इसमें डी वाला सही है। आप जानते हैं बेहरमन, जॉन्सी, शिव ये सारे क्या थे, इस कहानी के पात्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, why do many teenager feel depressed, यानी बहुत सारे टीनेजर जो हैं, टीनेजर का मतलब कि जिनकी एज जो है थर्टीन से लेकर नाइनटीन तक होती है, नाइनटीन ईयर तक, यानी तेरह साल से उन्नीस साल तक के लोगों को टीनेजर्स की श्रेणी में रखा गया है। तो इस तरह के जो बच-, स्टूडेंट हैं या बच्चे जो हैं वो ज़्यादा डिप्रेस क्यों हो जाते हैं, यानी खिन्न या परेशान या बहुत ही ज़्यादा दुखी क्यों हो जाते हैं। तो because of too many desires, यानी बहुत सारी इच्छाओं के कारण, because of higher aspiration, because of inability to cope with the expectation, all of the above, यानी चारों सही हैं। तो कौन सा सही है दोस्तों? Option number C, option number C यहाँ पर सही है कि because of inability to cope with the expectation, यानी आशा के अनुरूप जो है वो सफलता ना मिल पाने के कारण, यानी उसमें योग्य ना होने के कारण जो है बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं या बच्चे जो हैं वो क्या हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं, यानी डिप्रेशन में ज-, जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, on what holiday does Navirajo volunteer to work on. जी हाँ, किस किस हॉलीडे पर, किस छुट्टी पर जो नेवी राज राजमो है वो क्या है, बड़े ही स्वेच्छा से कार्य को करता है। तो ईस्टर है, क्रिसमस है अथवा पास ओवर है या गुड फ्राइडे है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ई सही है यहाँ पर, यानी ईस्टर के दिन बड़े ही रुचि से, बड़े ही स्वेच्छा से नेवी राज राजमो जो है ये कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What do Nebi Razmyar and Paramon hear through the vents, यानी झरोखों से पैरामोन और नेवी राजमो क्या सुन रहे थे? कैरिज क्रैश यानी गाड़ी के टूटने की आवाज़, चिल्ड्रन प्लेइंग बच्चों के खेलने की आवाज़, चर्च बेल्स एंड कैरिज यानी चर्च की घंटी अथवा गाड़ियों की आवाज़, वॉइसेज यानी आवाज़ें। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है दोस्तों, church bells and carriage. Next question देखते हैं। What is the full name of the sledge driver. जी हाँ, स्लेज ड्राइवर जो बर्फ पे चलने वाली गाड़ी थी उसका जो ड्राइवर था उसका पूरा नाम क्या था? लोना मालापो, लोना सोलोखो या लोना या लोना पैटापो। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है दोस्तों, लोना पैटापो उसका पूरा नाम था। To which country does the story belong, यानी ये स्टोरी जो थी वो किस कंट्री से बिलोंग करती थी। स्टोरी कौन सी स्टोरी है दोस्तों? ये क्वेश्चन पढ़ के अगर नहीं जान पाए तो जान रही जान लीजिए, द लैमेंट। जी हाँ, ये द लैमेंट स्टोरी की बात हो रही है जिसके राइटर जो हैं एंटन चेखव हैं। तो वही पूछ रहा है कि ये किस, ये स्टोरी जो है, ये कहानी जो है किस देश से बिलोंग करती है, किस जगह से। तो फ्रांस, न्यूजीलैंड, रसिया अथवा जर्मनी। चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, चारों में से एक सही है। कौन सा सही है? फ्रांस से, रसिया से, जर्मनी से अथवा न्यूजीलैंड से। तो ये चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? तो ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो है वो सी वाला सही है, यानी रसिया से। ये कहानी जो है कहाँ से बिलोंग करती है? रसिया से, अर्थात रूस से बिलोंग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the story. अभी पहले ही आपको बताया गया कि इस स्टोरी का आथर राइटर कौन है, तो एंटन चेखोव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is Lona's first fare, यानी लोला का पहला पहला भाड़ा का क्या था? रिच मैन था या मिलिट्री ऑफिसर था या पीजेंट अर्थात किसान था या ब्यूटीफुल लेडी सुंदर महिला थी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, यानी कौन था? मिलिट्री मैन था। जी हाँ, मिलिट्री मैन था, ना ही कोई धनी आदमी, ना किसान और ना सुंदर महिला। ऑप्शन नंबर बी यानी मिलिट्री का अधिकारी जो था वही था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Lona is very sad because his, यानी लोना बहुत दुखी था, because his has died recently. बीच में कुछ भरना है, वाइफ भरना है, सन भरना है, डॉटर या हार्स भरना है। जी हाँ, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है कि उसकी बेटे की तत्काल में ही उसकी बेटे की मृत्यु हो गई थी, इसलिए लोना जो था बहुत ही दुखी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि लोनाज सेकंड फेयर वाज, दूसरा बड़ा क्या था, बिजनेसमैन, मिलिट्री ऑफिसर या थ्री ऑबनॉक्सियस यंग मैन, यानी तीन बेहुदा युवा लोग थे। तो यही ऑप्शन आपका सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका सही है। ये उसके दूसरे भाड़े थे। देखिए नेक्स्ट देखिए, in the end Lona turns to his to share his grief, यानी अंत में लोना जो है वो किसके पास अपने दुख को बांटने के लिए जाता है, दुख को बांटने के लिए किसके पास जाता है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, हॉर्स, फ्रेंड यानी घोड़े के पास, मित्र के पास, फादर अथवा पत्नी के पास। तो आंसर नंबर ए यहाँ पर दोस्तों सही है कि वो घोड़े के पास जाता है। Who says, next question देखते हैं, who says we shall all die, कौन कहता है कि हम सब मरेंगे। लोना कहता है, मिलिट्री ऑफिसर कहता है, कैब ड्राइवर कहता है, आ यंग मैन कहता है। तो यही चौथा ऑप्शन दोस्तों है इसका सही है कि यंग मैन कहता है कि हम सबको मरना है, यानी हम सब मरेंगे एक ना एक दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the main character was dot dot किया हुआ है कि यानी इसमें क्या भरना है, जो मेन कैरेक्टर है वो क्या करने जा रहा है, गोइंग टू द वार, युद्ध करने जा रहा है, गेटिंग मैरिड, शादी करने जा रहा है, स्टार्टिंग न्यू जॉब, नई नौकरी करने जा रहा है, गोइंग टू यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय जा रहा है। तो कहाँ जा रहा है दोस्तों, जो उसमें कैरेक्टर है वो कहाँ पर जा रहा है, गेटिंग मैरिड यानी शादीशुदा होने जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, he was afraid was afraid of यानी वो डरा हुआ था, किससे डरा हुआ था, गेटिंग मैरिड शादी करने से, बीइंग अलोन अकेले रहने से, स्पिरिट आत्माओं से यानी भूत प्रेत से, पीपल लोगों से। तो यहाँ पर बी वाला सही है, बीइंग अलोन यानी अकेले होने से उसको डर लगता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, why does Raymond decide to marry, यानी रेमन जो है वो मैरी शादी करने के लिए क्यों डिसाइड करे, मतलब क्यों निर्णय करता है। तो पहला ऑप्शन है to gratify his sexual desire यानी यौन सुख लेने के लिए, अथवा he needs a nice cook, उसे एक अच्छे रसोइये की ज़रूरत थी, कुक की ज़रूरत थी यानी खाना पकाने के लिए, या अथवा he needs a companion, उसे एक साथी की ज़रूरत होती है, या he is afraid of being alone, या वो अकेले रहने से डरता है। तो यही डी वाला आपका सही है दोस्तों, वो अकेले रहने से डरता है, इसीलिए उसको क्या है, शादी की ज़रूरत होती है, यानी मतलब इसीलिए उसने क्या किया, शादी करने का निर्णय लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, What is the name of women's woman Raymond is marrying, यानी उस औरत का क्या नाम था रोम रेमन जिसे शादी कर रहा है। तो मैडम ओसली लेजोल या मिस एनी या साइमन डी ब्यूएवियर या बेट्टी फ्राइडन। जी हाँ, तो उनका नाम था ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, मैडम ओसली लेजोल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, to whom does Raymond write a letter informing of his decision of getting married, यानी अपने शादी करने का निर्णय का जो इन्फॉर्मेशन है, सूचना जो है वो किसको देता है। जी हाँ, किसको देने के लिए वो एक पत्र लिखता है कि शादी, वो शादी करने जा रहा है, यानी इसकी सूचना जो है वो किसको देता है। तो मोपासेंट को या पेरी डी कवरली को या लेजोल को या नन ऑफ these. तो इसमें ऑप्शन नंबर दोस्तों कौन सा सही है, बी वाला सही है, पियरे डी कवरली को वो देता है सूचना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the narrator in the story the terror. जी हाँ, द टेरर जो है भय, भय जो है कहानी है, इसका नरेटर यानी कथावाचक कौन है, रेमन है, रेमन्स फ्रेंड है, रेमन का मित्र है, अथवा मोपासेंट है, अथवा एन अननोन पर्सन। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है दोस्तों, रेमन जो है वही स्टोरी का नरेटर है, यानी वही कथावाचक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, who is the author of the story the terror, यानी द टेरर कहानी के लेखक कौन है, तो मोपासेंट हैं या लियो टॉलस्टॉय हैं या अंटन चेखव हैं या ओ हेनरी हैं। तो पहला ऑप्शन दोस्तों वही सही है, मोपासेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेमन्स, रेमन सफर्स फ्रॉम, यानी रेमन जो है वो दुखी है, किस बात से दुखी है, कौन सी बीमारी हो रही है, हो गई है उसको, तो सीरियस मेंटल डिसऑर्डर यानी गंभीर मानसिक बीमारी उसको हो गई है, अथवा सोम, सोमनैम, सोमनैबुलिज्म हो गया है उसको, यानी नींद में चलने की बीमारी हो गई है, अथवा सेक्सुअल डिसऑर्डर हो गया उसको, या इंसेंटी सैनिटी अर्थात पागलपन हो गया है। तो कौन सी बीमारी हो गई है दोस्तों, पहला क्वेश्चन नंबर ए यानी ऑप्शन नंबर ए सही है, यानी सीरियस मेंटल डिसऑर्डर उसको हो गया था, गंभीर मानसिक विकृति जिसे आप कह सकते हैं, ये उसको हो गया था, यानी उसको ये बीमारी हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what is the French title of the terror, यानी द टेरर का जो फ्रेंच शीर्षक है वो क्या है, लियोन, सुई, लुई अथवा नन ऑफ these. तो इसमें से कौन सा सही है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है दोस्तों, लुई, ल्यू आप कह सकते हैं इसको। नेक्स्ट देखते हैं, What does Raman find in his room, यानी रेमन अपने कमरे में क्या पाता है, रेमन को अपने कमरे में क्या मिलता है। Man sitting on a chair, कुर्सी पर बैठा हुआ एक आदमी अथवा एक थीफ मिल जाता है अथवा एक भूत अथवा एक सर्प मिल जाता है उसको। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों। यहाँ पर a man sitting on a chair यानी कुर्सी, एक कुर्सी पर बैठा हुआ एक आदमी उसको मिलता है। तो ये दोस्तों आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे जिसको इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है। अब ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए इस इतने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को इसमें इंक्लूड किया गया है। आगे अभी आपके कोर्स से रिलेटेड और भी चैप्टर हैं और उनसे रिलेटेड अभी आपके ये वीडियो जो ये क्वेश्चन जो हैं अभी हैं उनका भी वीडियो आपको जल्दी से उपलब्ध कर दिया करा दिया जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों आप जो हमारा दूसरा चैनल है यानी English K Guru, जो कि पहले ही यानी वीडियो के शुरुआत में ही बताया गया था, उसको आप Subscribe कर लीजिए और Subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि उस पर जो वीडियो अपलोड हो वो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों उस पर कई सारे वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं, चाहे वो b.a 1st year के हों, सेकेंड ईयर के हों या b.a 3rd year के हों। तो ये सारे कोर्स से रिलेटेड वीडियो उस पर अपलोड हैं, यानी ट्वेल्थ के लिए भी वीडियो अपलोड है। जो भी आपके छोटे भाई बहन हैं या बड़े भाई बहन हैं जो आपके क्लास में नहीं हैं तो उनको आप इन्फॉर्म कर सकते हैं या उनको पढ़ने के लिए बता सकते हैं उस चैनल से। तो अंग्रेजी की डिटेल स्टडी के लिए आप English K Guru नाम का जो हमारा दूसरा चैनल है उसको आप Subscribe कर लीजिए और उस पर आप सारे वीडियो देखिए, सारी डिटेल स्टडी आपको उस पर मिलेगी। वीडियो के अंत में दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक उस वीडियो उस चैनल का दिया गया है। अगर आप उसको ढूंढ नहीं पाते हैं यानी ऐसे नहीं मिल रहा है आपको, तो आप क्या करते हैं कि उसको आप उस डिस्क्रिप्शन यानी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।